Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो यहाँ हम अपनी indian polity की m laxmikant की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आपके लिए लेकर आए हैं चैप्टर नंबर 11, जिसका नाम है basic structure of the constitution. तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक खूबसूरत सी इमेज देखिए और मन में अपने भाव लाइए कि आप ias बन के रहेंगे। और ये देखिए कैसे इमरजेंस हुआ basic structure का, कहाँ से निकल के आया है basic structure. तो देखिए एक सवाल था, एक सवाल ये था कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं हमारे पास वो आप अमेंड कर सकते हो, पार्लियामेंट अमेंड कर सकता है आर्टिकल नंबर 368 के अंदर या नहीं कर सकता है, है ना। पुराना वाला चैप्टर पढ़ के आइएगा, अमेंडमेंट वाला चैप्टर पढ़ के आइएगा तो आपको चीज़ें थोड़ा क्लियर रहेंगी। तो सवाल ये रहा कि भाई फंडामेंटल राइट्स को पार्लियामेंट अमेंड कर सकता है आर्टिकल 368 के अंदर या नहीं। तो ये बात आई है ना। और जब कॉन्स्टिट्यूशन फोर्स में आया उसके एक साल के भीतर ही ये सारी बातें आने लग गई कि भाई हो सकता है, नहीं हो सकता है, कैसा होगा, कैसे क्या होगा। तो एक केस आया, केस का नाम था शंकरी प्रसाद केस। ये बात कुछ 1951 की है जब ये केस आया था। तो उसमें क्या हुआ कि कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी, जो कि पहला अमेंडमेंट हुआ था, पहला अमेंडमेंट एक्ट आया था 1951 का, है ना, वो आई और इसमें क्या हुआ कि राइट टू प्रॉपर्टी थी उसको चैलेंज करा गया। अब तो राइट टू प्रॉपर्टी नहीं है, है ना, अब लेकिन उस समय हुआ करती थी, एक फंडामेंटल राइट था राइट टू प्रॉपर्टी। तो सुप्रीम कोर्ट ने बात कही कि देखो जो पावर है पार्लियामेंट के पास में, जो हमारा पार्लियामेंट है उसके पास जो पावर है अमेंड करने की कॉन्स्टिट्यूशन को आर्टिकल नंबर 368 के अंदर, जैसे कि हमने पुराने चैप्टर में, पिछले वाले चैप्टर में बात करी, आर्टिकल नंबर 368 के अंदर सारे प्रोसीजर और पावर प्रोवाइड करी गई है पार्लियामेंट को कि आप अमेंड कर सकते हो कॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बात कही कि जो पावर है पार्लियामेंट के पास अमेंड करने की कॉन्स्टिट्यूशन को आर्टिकल नंबर 368 के अंदर, वही प्रोवाइड करती है, इसमें आपका वो भी पावर इंक्लूड है कि आप फंडामेंटल राइट को भी अमेंड कर सकते हो, ठीक है। मतलब यहाँ पे सीधा सीधा कह दिया गया कि जो पार्लियामेंट है इसका मतलब वो फंडामेंटल राइट को भी अमेंड कर सकता है इसी आर्टिकल नंबर 368 की पावर के अंदर। अब देखो यहाँ पे जो वर्ड लॉ था, लॉ मतलब LAW law, ठीक है, जो वर्ड लॉ था आर्टिकल नंबर 13 में, है ना। अब इसमें क्या था, इसमें ऑर्डिनरी लॉज इंक्लूड थे। अब भाई जो आर्टिकल नंबर 13 है, वो जो आपने आर्टिकल नंबर 13 पढ़ा है, आर्टिकल नंबर 13 कहता है कि लॉज इनकंसिस्टेंट विद और in derogation of the fundamental right, है ना। तो ये जो लॉ है ये क्या हुआ कि इसमें आपका क्या इंक्लूड था, इसमें आपका सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनरी लॉज इंक्लूड थे, इसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट वगैरह या मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट लॉज वगैरह इंक्लूड नहीं थे।
समझ रहे हैं बात को? तो इस वजह से पार्लियामेंट देखिए वो ले सकता है, है ना, किसी भी फंडामेंटल राइट्स को एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाके, और ऐसा लॉ जो है वो आर्टिकल नंबर 13 के अंदर, मतलब will not be void under article 13, ऐसा लॉ जो है वो वॉइड नहीं होगा, खत्म नहीं होगा आर्टिकल 13 के हिसाब से, ठीक है। Therefore the parliament can abridge or take away any of the fundamental rights by enacting a constitutional amendment act। मतलब जो आर्टिकल नंबर 13 है उसके अंदर सिर्फ ऑर्डिनरी लॉज आते हैं, लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लॉ है, है ना, ये तो अलग एक्ट है, कॉन्स्टिट्यूएंट लॉ है, तो ये इसके अगर इसके कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट लाके कोई आप फंडामेंटल राइट को चेंज कर रहे हो बाबा, तो वो आर्टिकल नंबर 13 के अंदर यहाँ पे नहीं आएगा और ये लॉ, ऐसा लॉ वॉइड भी नहीं होगा। इतनी बात समझ में आई? बट अब कहानी धीमे धीमे आगे बढ़ती है और कहानी आगे बढ़ते बढ़ते एक आता है गोलकनाथ केस, जो कि 1967 में आता है। उसमें क्या होता है कि जो पुराना सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना ये कहा था कि ऐसा नहीं है, कुछ दिक्कत नहीं होगी, आप लॉ ला सकते हो, ये उसने रिवर्स करा। और इसमें क्या हुआ, इन्होंने ये अपना डिसीजन अपना चेंज करा और इस केस में क्या हुआ, एक कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी जो कि 17th amendment act की थी, मतलब 1964 में 17 जो अमेंडमेंट एक्ट आया था उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी थी, जिसकी वजह से क्या हुआ था कि इसमें क्या था कि जिसने स्टेट की इंसर्ट किया था कई सारी स्टेट एक्ट को 9 शेड्यूल में, है ना, ये अब चैलेंज कर दी गई। अब क्या हुआ, अब सुप्रीम कोर्ट ने नई बात लेकर आया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं जो कि दिए गए हैं, एक ये क्या है, ये ट्रांसेंडेंटल है, इम्यूनिटेबल है, मतलब यहाँ पे इनको आप एक इम्यूनिटी के तौर पे है, है ना, और ये पार्लियामेंट इनको छीन नहीं सकता। ये एक इंसान का ऐसा अधिकार है कि भैया ये पार्लियामेंट इनको नहीं छीन सकता। अब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने बात यहाँ पे अपनी पलट दी और ये कह दिया। और जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है ये is also a law within the meaning of article 13। अब इन्होंने क्या कह दिया कि जो लॉ वाला जो मीनिंग है, अब इसमें जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट भी आता है आर्टिकल 13 के अंदर। अब इस बार इन्होंने पहले वाले में क्या कहा था, इसमें सिर्फ ऑर्डिनरी लॉ आते हैं, अब इसमें कह दिया नहीं नहीं कॉन्स्टिट्यूशन वाले जो लॉ है वो भी आर्टिकल 13 के अंदर आते हैं और इस वजह से ये वॉइड हो जाएंगे अगर कोई भी फंडामेंटल राइट्स को ऐसा कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट वायलेट करेगा तो। समझ गए बात को? अब उसी का जस्ट ऑपोजिट इन्होंने पहले वाले का डिसीजन का जस्ट ऑपोजिट दिया। अब लेकिन कहानी आगे भी तो बढ़ेगी, है ना, चैप्टर थोड़ा छोटा है तो हम थोड़ा कहानी लेके चल रहे हैं, आपको बड़ा अच्छा लगे। अब आगे क्या हुआ कि पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के खिलाफ गोलकनाथ केस वाले 1967 वाले भाई रिएक्ट करा, भाई उनकी तो आपने जो है वाह भाई वाह, आपने तो उनकी बिल्कुल पावर ही छीन ली। तो इन्होंने रिएक्ट करा और इनैक्ट करके 24th amendment act को 1971 के। अब इस एक्ट में क्या हो गया, इस एक्ट में इन्होंने आर्टिकल नंबर 13 को ही और आर्टिकल नंबर 368 को ही अमेंड कर दिया। मतलब आर्टिकल नंबर 368 जो पावर देता है पार्लियामेंट को है ना, अमेंड करने की, और आर्टिकल नंबर 13 वही जो लॉ वाला चल रहा था मामला, तो इन दोनों को ही यहाँ पे इन्होंने अमेंड कर दिया। इन्होंने ये बात कह दी, इन्होंने डिक्लेयर किया कि जो पार्लियामेंट है इसके पास पावर है कि वो छीन लेगी, मतलब अब्रिज करेगी या टेक अवे कर लेगी कोई भी फंडामेंटल राइट्स को जो आर्टिकल नंबर 368 के अंदर ये काम कर सकती है। और ऐसा एक्ट जो है वो आर्टिकल नंबर 13 वाला जो एक्ट है उसके मीनिंग के अंदर नहीं आएगा। मतलब यही बात फिर घूम फिर के पहली वाली साइड पे चली गई, ठीक है। हालांकि अब क्या हुआ कि अब केशव नंदा भारती केस आया, बहुत ही फेमस केस है, मैं हर एक लेक्चर में बोलती हूँ कि आप पूरी लक्ष्मीकांत में इस केस को सुनोगे। 1973 का केशव नंदा भारती केस आया बाबा, और उसमें क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने अपना ओवर रूल करा अपने जजमेंट को गोलकनाथ केस वाले, इन्होंने अपहेल्ड करी जो 24th constitution amendment आया था 1971 में, और ये बात कही कि पार्लियामेंट के पास देखो भाई पावर है कि वो फंडामेंटल राइट्स को ले सकती है, ठीक है। और सेम टाइम पे इन्होंने एक नया डॉक्ट्रिन डाला, मैंने आपको बताया है लास्ट वाले चैप्टर में, है ना, कि केशवानंदा भारती केस में ही basic structure लेकर आए हैं सुप्रीम कोर्ट। तो एक यहीं पे केशवानंदा भारती केस में एक नया डॉक्ट्रिन डाला, इसे कहते हैं basic structure को डाला, basic structure कह लो या बेसिक फीचर्स कह लो, उसको डाला कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। इन्होंने बात कही कि देखो जो कॉन्स्टिट्यूएंट पावर है पार्लियामेंट की आर्टिकल नंबर 368 के अंदर, है ना, इसमें आप basic structure को ऑल्टर नहीं कर सकते हो, कॉन्स्टिट्यूशन के basic structure को आप चेंज नहीं करोगे, बाकी आप चेंज कर दो। इसका मतलब ये कि पार्लियामेंट ले नहीं सकता फंडामेंटल राइट्स को जो कि पार्ट है basic structure का कॉन्स्टिट्यूशन के। समझ में आई? basic structure मतलब काफी जरूरी हो गया, समझ रहे हो आप इस बात को? अब देखिए जो basic structure का डॉक्ट्रिन था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ये फिर से रीअफर्म करा गया। कैसे कि यहाँ पे इन्होंने अप्लाई करा by the Supreme Court in the Indira Gandhi case जो कि 1975 में हुआ था। अब इसमें क्या हुआ, इस केस में बात क्या होती है कि सुप्रीम कोर्ट ने इनवैलिडेट कर दिया, है ना, इन्होंने बेकार कर दिया, इन्होंने इनवैलिडेट करार कर दिया एक प्रोविजन जो कि 39 अमेंडमेंट एक्ट के अंदर आ रही थी 75 में, 1975 में, जिसमें क्या था कि जिसमें जो इलेक्शन के डिस्प्यूट्स थे, जिसमें आपका प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व था, स्पीकर लोकसभा का इन्वॉल्व था, है ना। तो उसमें क्या बात क्या हो रही थी कि एक अमेंडमेंट आ रहा था 39 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आया था 1975 का, और उसमें बात क्या थी कि उसमें जैसे कि लड़ाई झगड़ा जो भी होता है, इलेक्शन डिस्प्यूट्स होते हैं, है ना, जिसमें आपका प्राइम मिनिस्टर या फिर स्पीकर इन्वॉल्व हो लोकसभा का, इसे सारे ही कोर्ट के जुडिक्शन से अलग करने की बात लेके करने की बात कही जा रही थी, और इसी के पर्पस में एक नया ये लोग अमेंडमेंट लेकर आ रहे थे। तो इसी के चलते सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो है स्टैंड लिया और कोर्ट ने बात कही कि ये प्रोविजन जो है वो पार्लियामेंट के अमेंडिंग पावर के बाहर है, है ना, क्योंकि ये basic structure को कॉन्स्टिट्यूशन के अफेक्ट कर रही है। तो भैया देखो सीधी सी बात है ना, अगर हर इंसान हर प्राइम मिनिस्टर आएगा और अपने हिसाब से अमेंडमेंट लेके चला आएगा तो जिंदगी भर प्राइम मिनिस्टर ही रह जाएगा। समझ रहे हो आप बात को? तो जब इन्होंने इंदिरा गांधी जी वाले केस में जब ऐसा होने की कोशिश होने लगी तो सुप्रीम कोर्ट ने स्टैंड लिया और कहा नहीं, हम ये नहीं करने देंगे कि मतलब आप डिस्प्यूट जो कि प्राइम मिनिस्टर के हैं या स्पीकर के हैं लोकसभा के, आप उसको सारे के सारे कोर्ट के जुडिशन से अलग नहीं कर सकते, ये हम नहीं करने देंगे, ऐसा अमेंडमेंट हम नहीं जो है लाने देंगे। और इन्होंने कहा कि ये basic structure के अंदर आ रहा है और आप इसे चेंज नहीं कर सकते हो। समझ में आई बात? हाँ।
अब कहानी और आगे बढ़ती है। फिर से क्या हुआ कि पार्लियामेंट ने ये जो जुडिशरी वाला ये जो हिसाब किताब हुआ था इसमें बड़ा रिएक्ट करा, भैया उनकी मर्जी के खिलाफ हुई, रिएक्ट करो, इनोवेट करा। डॉक्ट्रिन ऑफ basic structure को कैसे लेकर आए ये 42nd amendment act, मतलब जो कि आप जानते हो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं जिसको, 1976 में वो लेकर आए। और इस एक्ट ने आर्टिकल नंबर 368 को अमेंड कर दिया और डिक्लेयर ये बात कही, मतलब समझ रहे हैं, आर्टिकल नंबर 368 को अमेंड करा और डिक्लेयर ये बात कही, सीधा सीधा करा कि यहाँ पे कोई भी लिमिटेशन नहीं है कॉन्स्टिट्यूएंट पावर पे पार्लियामेंट की, आप कोई लिमिटेशन नहीं लगा सकते हो पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूएंट पावर पे, आप रोक नहीं लगा सकते हो, है ना, कोई भी। और कोई भी amendment, no amendment can be question in any court on any ground including that of contravention of any of the fundamental rights. मतलब जो भी पार्लियामेंट अमेंडमेंट लेकर आ रहा है आप उस अमेंडमेंट को किसी भी कोर्ट में उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकते हो किसी भी ग्राउंड पे कि भैया देखिए हमारा फंडामेंटल राइट छीन रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, है ना। तो ये बात इन्होंने भाई लेकर आए, ये वाली बात कही गई। हालांकि फिर ऐसे कैसे सुप्रीम कोर्ट चुप बैठेगा। और सुप्रीम कोर्ट में मिनर्वा मिल्स केस, एक बहुत ही फेमस केस है 1980 का। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने मिनर्वा मिल्स केस में क्या करा कि साफ इन्होंने इनवैलिडेट कर दिया इस प्रोविजन को, कह दिया ऐसे कैसे हैं, ऐसे कैसे आप अपनी मर्जी की चीजें कर लोगे भाई, हम भी तो ऊपर आपके बैठे हुए हैं। और सुप्रीम कोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट है, उसने इस बात को भी इनवैलिडेट कर दिया। और यहाँ पे इसने as it excluded judicial review which is basic structure of the constitution, क्योंकि भैया ये बात में जुडिशियल रिव्यू ये एक्सक्लूड कर रहा था कि भैया देखो हाँ हम कोई भी चीज़ें लेकर आएंगे वो कोर्ट के अंदर आएंगी ही नहीं, अगर हम कोई भी फंडामेंटल राइट्स को भी अगर हम कुछ कंट्राविक्ट कर रहा है, कुछ भी ऐसा अमेंडमेंट लेकर आ रहे हैं, वो सब हम जो पार्लियामेंट करेगा वो कोर्ट के अंदर, किसी भी कोर्ट के अंदर आप सवाल उस पर नहीं उठा सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ऐसे कैसे नहीं उठा सकते हो, जुडिशियल रिव्यू आप जो है यहाँ पे, मतलब जुडिशरी जो है वो इस चीज़ को रिव्यू नहीं कर पा रही है, अगर आप गलत काम कर रहे हो जुडिशियल रिव्यू नहीं कर पा रही है, तो अगर जुडिशियल रिव्यू एक basic structure है और basic structure को अफेक्ट हो रहा है तो ऐसा अमेंडमेंट हम नहीं लाने देंगे। तो इन्होंने यहाँ पे इसको इनवैलिडेट करार कर दिया। कब करार करा इन्होंने? 1980 में मिनर्वा मिल्स केस में बात कही। उन्होंने बात कही कि जो basic structure है उसे अप्लाई करा with respect to article 368। और कोर्ट ने क्या बात कही, गौर से सुनिएगा। कोर्ट ने कहा कि सिंस कॉन्स्टिट्यूशन जो है, है ना, ये इसमें इसको लिमिटेड पावर दी गई है, है ना, और वो पार्लियामेंट के हाथ में है, तो पार्लियामेंट देखिए अपनी लिमिटेड पावर को और नहीं बढ़ा सकता, बहुत ही एब्सोल्यूट पावर नहीं बदल सकता, है ना, कि मतलब हम ही सर्वे सर्वा हैं, ये बात पार्लियामेंट नहीं कह सकता। तो ये बात सच है कि लिमिटेड जो पावर है पार्लियामेंट की अमेंड करने की कॉन्स्टिट्यूशन को, ये basic structure है कॉन्स्टिट्यूशन का, इस वजह से लिमिटेशन तो बहुत ज़रूरी है, आप इसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। ऑब्वियस सी बात है अगर आप सर्वे सर्वा बन जाओगे, भैया हम ही हैं जो हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि आने वाले 4 दिन बाद फिर तो कोई रोक ही नहीं है जनता का, तो सब कुछ बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा, समझे गए। तो मतलब पार्लियामेंट जो है वो आर्टिकल 368 के अंदर अपनी अमेंडिंग पावर को नहीं बढ़ा सकता, ये बात तो आपको समझ में आ गई। फिर से क्या हुआ कि वुमेन राव केस आया जो कि 1981 का था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बात कही कि डॉक्ट्रिन जो basic structure का है उसे और क्लैरिफाई करा और ये कहा कि इसे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में जो है That it would apply to, इन्होंने ये कहा कि ये अप्लाई होगा basic structure constitution अमेंडमेंट जो कि हुए हैं 24 अप्रैल 1973, मतलब केशवानंद भारती केस के बाद जो भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आए हैं तो वो जो यहाँ पे क्या होगा कि वो सारा का सारा basic structure वाला मटेरियल इन सब में अप्लाई होगा। ठीक है, समझ में आई बात। अब आगे बढ़ेंगे, एक चीज जानेंगे यहाँ पे एलिमेंट्स क्या हैं basic structure में। आपके दिमाग में इतनी आया होगा मैम बोले जा रही हैं basic structure, basic structure, basic structure में आखिरकार क्या आता है। तो देखिए जो प्रेजेंट पोजीशन है पार्लियामेंट की वो ये है कि पार्लियामेंट जो कि आर्टिकल नंबर 368 के अंदर है, है ना, ये किसी भी पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का, किसी भी पार्ट कॉन्स्टिट्यूशन का वो उसे अमेंड कर सकता है, चाहे वो फंडामेंटल राइट्स क्यों ना हो, है ना, अमेंड कर सकता है, बट ये basic structure को कॉन्स्टिट्यूशन के नहीं अफेक्ट करना चाहिए, है ना। तो अब देखिए क्लैरिफाई करते हुए basic structure को सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बात बताई, कई सारे जजमेंट्स वगैरह, है ना, इन्होंने निकल के आए हैं बेसिक फीचर्स जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के हैं, उसने बताया है कि क्या बेसिक फीचर्स होते हैं। जैसे कि कहता है कि supremacy of the constitution, constitution से ऊपर कुछ नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है। दूसरी बात इन्होंने कही कि सोवेरियन, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक नेचर है indian polity का, आज़ाद है इंडिया, रिपब्लिक है कि मतलब ऐसा नहीं है कि वहाँ मोनार्की नहीं है, है ना, कुछ वक्त के लिए, और डेमोक्रेटिक है, to the people, by the people, for the people. तीसरी बात, सेकुलर कैरेक्टर जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का है वो नहीं बदलेगा, मतलब हर धर्म जाति के लोग रहेंगे, सबको बराबर का मान दिया जाएगा। सेपरेशन होगा पावर का between the legislature, executive and judiciary, है, समझ रहे हैं, लेजिस्लेचर अलग, एग्जीक्यूटिव अलग, जुडिशरी अलग। फेडरल कैरेक्टर है कॉन्स्टिट्यूशन का, मतलब स्टेट भी है इसमें इन्वॉल्व और इसमें सेंटर भी इन्वॉल्व है। यूनिटी और इंटीग्रिटी होगी नेशन की, सब भाईचारा चलेगा। वेलफेयर स्टेट होगा, मतलब सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस होगी। और जुडिशियल रिव्यू, भाई जुडिशरी का रोल है, भैया कोई गड़बड़ है तो जुडिशरी देखेगी जरूर। आज़ादी होगी, फ्रीडम होगा, डिग्निटी होगी इंडिविजुअल की, है ना, इंसान के पास फ्रीडम है, डिग्निटी है, इज्जत से रह सकता है। पार्लियामेंट्री सिस्टम होगा जो कि अभी भी है, लोकसभा है, राज्यसभा है, रूल ऑफ लॉ होगा, लॉ का रूल चलेगा। हार्मनी हो, भाईचारा हो, बैलेंस हो फंडामेंटल राइट्स और डायरेक्टिव प्रिंसिपल के बीच में, जो कि हम पढ़ते जा रहे हैं, डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स बराबर चले। इलेक्शंस फ्री हो, फेयर हो, इक्वालिटी का प्रिंसिपल जरूर हो, सबको आज़ादी हो, बराबर से लिया जाए, इक्वालिटी का प्रिंसिपल जरूर हो। उसके बाद लिमिटेड पावर हो पार्लियामेंट की अमेंड करने की कॉन्स्टिट्यूशन को, जो कि हमने पढ़ा, पार्लियामेंट के पास लिमिटेड पावर को होना बहुत जरूरी है, है ना, अमेंड करने के लिए। उसके बाद इफेक्टिव एक्सेस हो जस्टिस के लिए, है ना, हर एक इंसान जा सके, अपना न्याय पा सके। प्रिंसिपल अंडरलाइंग फंडामेंटल राइट्स, और जो पावर है सुप्रीम कोर्ट के अंडर आर्टिकल 32, समझिएगा कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वाली, आर्टिकल 32, 136, 141 एंड 142, ये जो पावर सुप्रीम कोर्ट की है। और जो पावर हाई कोर्ट की है जो कि आर्टिकल नंबर 226, 226 और 227 के अंदर आती है, है ना। तो ये सारी बातें जितनी भी मैंने आपको बताई, ये सारी बातें जो है वो basic structure के अंदर आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये प्यारा चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करे बिना प्लीज़ चैनल से मत जाइएगा।
आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख सकते हो, sirf IAS के नाम से पेज है, लाइक करके देख लीजिए। प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। बाकी ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सबकी आईडीज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहें तो मुझे कहीं भी फॉलो कर सकते हैं। आप ज्वाइन बटन को प्रेस करके मेरी मेहनत में साथ दे सकते हैं। Thank you so much for discussion. Have a wonderful day ahead. Please share your views in the comment box. Have a nice day.